हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। डीएवी स्कूल से कुछ टीचरों की रिक्रूटमेंट आई है, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। एक एक करके सारी जानकारियां मैं आप तक दूंगा। मैंने पहले भी आप लोगों से प्रॉमिस कर रखा है, आपके ज़िले से या फिर आपके स्टेट से, यानी आपके ज़िले के आसपास से अगर अन्य ज़िलों में भी रिक्रूटमेंट आती है तो उसकी पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। आपको बस थोड़ा सा हेल्प करना है, एक्चुअली आपको सेल्फ हेल्प करनी है। नीचे कमेंट सेक्शन में अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम लिखें ताकि वहाँ से जो भी प्राइवेट स्कूल्स हैं या फिर गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट हैं जहाँ से कॉन्ट्रैक्चुअल, एडहॉक या फिर परमानेंट वैकेंसी आती है तो आपको उसकी पूरी जानकारी दी जाएगी। तो नीचे कमेंट करके ज़रूर जो है अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम मेंशन कर दे। तो देखिए DAV PUBLIC SCHOOL से रिक्रूटमेंट आई हुई है और अलग-अलग न्यूज़पेपर में आपको ये कटिंग मिल जाएगी। यहाँ से आप देख सकते हो न्यूज़पेपर की कटिंग, बट उस पर हम लोग ध्यान नहीं देंगे। हम लोग कम्प्लीटली जो है जो ऑफिशियल वेबसाइट पे है डिटेल्स एडवर्टीजमेंट भी है और एप्लीकेशन फॉर्म भी है। जैसे आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे ना, देखिए ये रिक्रूटमेंट वाला सेक्शन आपको दिख रहा होगा, दिख ही रहा है। अब देखिए लास्ट डेट जो है इन्होंने बता रखी है कि ये 25 मई तक जो है एप्लीकेशन फॉर्म को क्या करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे 2023 तक। क्लियर हो गई बातें। अब यहाँ से आपको कुछ और भी दिख रहा होगा। यहाँ से देखो डिटेल वैकेंसीज दिख रही है। यहाँ से आप जो है वैकेंसी में जो भी इनके रूल रेगुलेशन है, किस सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट आई है, किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज है, वो सारी जानकारी आपको यहाँ से मिलेगी। एप्लीकेशन फॉर्म आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। ये रहा, मैं वेबसाइट का लिंक भी आपको और ये पीडीएफ भी टेलीग्राम चैनल पे अपलोड होगा। तो नीचे कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको दे दिया गया है। तो चलिए डिटेल वैकेंसीज को हम लोग देख लेते हैं, क्या पीडीएफ में जानकारियाँ दी गई है। देखो ये रहा, ये देख लो, फाइनली ये ओपन हो चुका है। देखिए देखो वैकेंसीज किस किस पोस्ट की आई है वो हम लोग देख लेते हैं। टीजीटी में मैथमेटिक्स की रिक्रूटमेंट आई हुई है। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, इन्होंने बता रखा है कि ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में जो भी सब्जेक्ट है मैथ्स के लिए 50% होना चाहिए और टेंथ तक हर, यानी कि टेंथ में भी 50%, ट्वेल्थ में भी 50%, ग्रेजुएशन में भी 50% और पोस्ट ग्रेजुएशन में भी 50% स्कोर आपने कर रखे हैं तो आप एलिजिबल पाते हो अपने आप को। इसके अलावा यहाँ पे देखिए सी टेट की ज़रूरत है। जी हाँ, सी टेट की ज़रूरत है। यहाँ पे देखिए मेंशन इन्होंने कर रखा है, लेवल 2 में सी टेट होना ज़रूरी है। चलिए आगे देख लेते हैं कुछ और वैकेंसीज को। यहाँ से आपको दिख रहा होगा पीआरटी के लिए, पीआरटी में कंप्यूटर साइंस की एक रिक्रूटमेंट आई हुई है। इसके लिए क्वालिफिकेशन एमएससी या एमसीए चाहिए होगा, बीए या बीटेक चाहिए होगा। देखिए इक्विवेलेंट में जो जो भी पोस्ट आपको दिख रहे हैं उसकी पूरी जानकारी इन्होंने दे रखी है। या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में मैथ, फिजिक्स, स्टैटिक्स के साथ पीजीडीसीए आपने किया है तो भी आपका काम चल जाएगा। बीएड होना मैंडेटरी है, इस बात का खास ख्याल रखेंगे आप। अब देखिए नॉन टीचिंग स्टाफ की जो रिक्रूटमेंट है उसमें कौन-कौन सी पोस्ट आई हुई है वो मैं आपको बता दूं।
असिस्टेंट की एक पोस्ट आई हुई है, एम कॉम और एम ए अगर आपने 50% के साथ किया है आप एलिजिबल हो जाते हो। आगे देखिए रिसेप्शनिस्ट के लिए एक पोस्ट है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ महिलाओं को ये प्रेफर, प्रेफरेंस देंगे, तो कोशिश करना आपकी महिला के लिए ही जो है इस पोस्ट को रखा जाए। अपर एज लिमिट 35 साल की रखी गई है। मैं अभी आपको वेबसाइट भी दिखा दूंगा। 1 अप्रैल तक आपकी एज 35 ही होनी चाहिए। सैलरी देखिए सेवन्थ पे कमीशन के स्केल के अकॉर्डिंग आपको दी जाएगी। तो कुल मिलाकर बात है कि 40,000 से कम किसी की सैलरी बनने वाली है नहीं। चलिए आगे देख लेते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म आपको पहुंचाना है कहाँ है, ये देख लो, ये इन्होंने एड्रेस दे रखा है, GAIL DAV PUBLIC SCHOOL Gail गांव, और ये औरैया यूपी में पड़ता है। पिन कोड इन्होंने दे रखा है। एप्लीकेशन मैं मोबाइल नंबर कोशिश करूंगा कि आपको प्रोवाइड कर दूं, अगर इन्होंने मोबाइल, देखो ये मोबाइल नंबर तो नहीं बट फ़ोन नंबर इन्होंने दे रखा है। ये देखो zero five six eight three two eight three triple five, इस नंबर पे कॉल करके कोई भी आपको जानकारी लेनी हो ले सकते हैं आप। GAIL DAV PUBLIC SCHOOL Auraiya UP से यह रिक्रूटमेंट आई हुई है। नीचे कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा आप किस डिस्ट्रिक्ट या स्टेट से इस वीडियो को देख रहे हैं, ताकि आपके डिस्ट्रिक्ट से रिक्रूटमेंट आए तो मैं आपके लिए वीडियो बना सकूं। एक और बात जाते जाते, पहली बार अगर आप चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे वाला बटन नहीं दबाया है तो दबा लीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक साझा करें, शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। Thank you so much.